वेलकम तू एपिकल बायलोजी अवर टुड़ेज टॉपिक इस केमिकल रियक्शन जैंड इक्वेशन इदे वेच आसी देखांगे कि केमिकल रियक्शन हुंदी की है एक ओ प्रोसेस हुंदा है जिदे वेच एक या एक तो ज्यादा सबस्टांस मिलके कोई नमा प्रडक्ट देया ठीक है एंड उन्होंनों वसी फिजिकल मेथड देनाल वक्रा नहीं कर सकते जिदा सदिकूल कोई भी प्रोड़क्ट आएगा उन्हों वसी सिंपल मेथड होगे जिमें मैगनेटिजम हो गया चुम्बक नाल या फिल्टर करनाल या सेंट्रिफ्यूज करनाल इवेपो सदिकूल ने रियक्टेंट एंड इन्हों जेड़ा एरो हैड दे अग्गे देडी चीज बनी सी इस अदिकूल प्रोड़क्ट ठीक है रियक्टेंट एक या एक तो वाद सी जेवें केमिकल रियक्शन दी डेफिनिशन कीता कि कोई एक या एक तो वाद सबस्टांस मिलके को होती नमास बना रह थीक है हम हम एत lassud कुले थे रियक्तेंटस ने and जटो की सथे कोल बनें ऐसाद завdı कि agre धिर थीक है इधी Trek कि यं долके स्क्रास के मिल एक्षोंंदा करें ऊदी तो इसटेट असाथ और उदा color change हो सकता है, temperature change हो सकता है, and evolution of gas जड़ी हो सकती है, हम जड़ी सारी को chemical reaction, सारी daily life किया सी कोई chemical reaction हों दी है, सारी body दे वेचे, उदिये examples ने, यहां सी देख देया है, कोई इस तरह दी reaction जड़ी chemical change हो रही है, digestion एक chemical reaction है, जबे तुसी पढ़े हो एगा, life processes chapter दे, वेच के जड़े food substance हो, smaller particles वेच डिवाइड हो जन्दे, respiration जड़ी देख आएगी, glucose दी breakdown हों दी हो, that is a chemical reaction, rusting of iron जड़ी कोरोजन हों दा है, कोई iron nail brownish हो जन्दा है, ठीक है, जन्नों जंग लगना किन्दे, जड़ी चीज़ों chemical reaction हो, formation of curd from milk is a chemical reaction, इस सारी बढ़ी हो, common example हो तुसी almost अपनी life दे वेचे सारी चीज़ों देखे हो एगा, ठीक है, हुन साथे को लसी जवें गल किती सी, कि A या B ने, ओ कौन ने reactant, जड़ी chemical reaction, जड़ी chemical उस reaction दे वेच पार्टिसिपेट कर रहे ने, ओ हुन देया reactant, एंड ओ वहला substance, जड़ा सदिकोल बंद आए, जड़ा असी येथे सीप देखे है, हुन सदिकोल की ये product है, हुन कि या, इदी एग्जांपल एक देख लेने हैं, जड़ी लिए असी, जड़ी बर्निंग हुई, तो आटोमेटिकली हवा वी चली oxygen दे नाल रियक्ट करके, मगनेशियम ने सदिकोल प्रोड़क्ट बनाता, मेगनेशियम आकसाइड, ठीक है, हुन एवल ये जड़ी हैं, जड़ी हैं, केमिकल रियक्शन ने, असी अटे क्या नों मेगनेशियम अकसाइड है, हुन एक चीज ते आंच रखनबलिया, कि जिनिया मिं केमिकल रियक्शन उननी अहाँ उन्हा भीच असी हमेशा जड़े सबस्टान्स उन्हा दे सिंबल यूज़ करदे हैं ठीक है सपोज के जिमें कॉपर लिए सी यूज़ गरंगे ऐलिमेंट्स दे सिंबल्स ने ओ यूज़ करदे हैं ओकशीजनली ओ ठीक है हाइड्रोजनली H यह तरह असी प्रॉपर होदा नाम नहीं लिखते होदे सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन जडिया ओधे थ्रू रियक्शन जडिया हो असी लिखते हैं ठीक है हुन एक ते दिन आल असी क्या के दे रियक्शन दे वेचे दे सिंबल्स यूज कर दे है प्लस की चीज़ देखने वाली है कि उस रियक्शन दे वेचे जडिये एलिमेंट यूज होए ने उनना दी स्टेट के डिया ठीक है स्टेट ऑफ मोलीक्यूल या स्टेट ऑफ एलिमेंट की या जियो लीक्वड है सॉलिड है या गैसी फ़र्म दे वेच उन्नों यसी नाल सिंपलर लिखांगे जिमे मगनेशिय मां एंड ऑक्सीजन हो रियक्ट करके मगनेशियम ऑक्साइड बना रहे है ठीक है हुन इवाली जड़ा मेगनेशियम इस सॉलिड स्टेट दे वेचा क्योंके यसी यूज गिता सी इट इस रिबन ठीक है सॉलिड होएगा एंड ऑक्सीजन अटमस्फियर दे आइशा जन्यावी केमिंकल रियक्शन आ उन्हादे वेचा सी उन्हादे सिंबल्स यूज कर दे हैं प्लस उन्हाद एलिमेंट्स थी उन्हाद मॉलीक्यूल दी स्टेट के लिया गैशिय सा लीक्वड या एक्वसा ठीक है सॉलिड तुसी अंडर्स्टेंड कर सकते हो लीक् एक को सेंड आउदा सिंबल होगा एक्यू नेक्स आगया साधिकूल केमिकल रियक्शन ता आ गी है असी सिंबल दे उन्हों बेस दे राइट कर लिया बट उन्हों बैलन्स कि में कर लिया ठीक है उन्हों बैलन्सिंग देवेच आसी थे एक्जम्पल देखांगे आईरन प् प्लास H2 ठीक है उन्हों असी पढ़िया असी अल्रणी कि आई साधिकूल रियक्टेंट ने एस आधिकूल प्रोडक्ट ने ठीक है आईरो हैड अधि अगली वाली साइड वाले जे राइट हैंड साइड वाले हुन्दे हो अमेशा प्रोडक्ट हुन्दे आँ आँड आल असी लेख लिया साड़ेकुल रियक्टेंट एंड प्रोड़क्ट ठीक है उस तो इलावा आसी की कर देयां कि हूं साड़ी जिन्यामी रियक्शन आगी है साड़ेकुल प्रोड़क्ट भी आ गया है असी यदी आज दी मॉलीक्यूल दे वेच चेंज नहीं ला सकते न सारे द題ंहीं नुआ असी इक ब्रीकेट इंकलूड कर लिनियां इसे यदेइधि आ वाले मॉल्सायी कर सकाँगे सिर्फटे इदी बाहरवाले मॉल्सायी गिक्शिश्ट आ वी बैलन्सода करो था ग्योग आनों असी जड़ी जिल्यामी ए दिक ह्योनें साड़ेक न कर सकते आएक콩 वो रियक्टेंट वाली साइट ते किनना है एक है एक है एक है फी ठीक है एदर देख लाना प्रोड़क्ट वाल किनना है किनने फी ने थ्री हाइड्रोजन देख लिए किनने हाइड्रोजन ने दो एदर किनने हाइड्रोजन ने दो ठीक है ऑक्सीजन देख लिए रियक्टें बैलन्स करन वाली के दी चीज है हुन बैलन्सिंग चैसी की देखना है कि सब तो पहला आइरन मॉलक्यूल प्रोडक्ट चो तेन ने असी चेंज नहीं कर सकते इस करके असी रियक्टेंट वाली साइट देनो बैलन्स करन दी कोशिश करांगे एथे असी लिखता 3 ठीक है 3 F E मतलब तेन साइटिकूल आइरन दे मॉलक्यूल होगे आइरन बैलन्स हो गया उस्तो बाद आगया हाईड्रोजन साइटिकूल अल्रडी बैलन्स दा ठीक है फिलहाल तक नेक्स्ट आगया साइटिकूल ऑक्सिजन अक्सिजन हम इधर एक है इधर चार ने ठीक है असी की करना है एथे सी यह दे डाउन दा ब्रेकेट लिखनी सकते असी ब्रेकेट दे बार लिखता 4 हम साइटिकूल एददा था सपोस कोई भी मॉलक्यूल आए जीड़ा अपना थे लिख्या होया है इधर मतलब है 4,2,8 है थे हाइडरोजन 8 होगे एड ऑक्सिजन जीड़े क्योंके ब्रेकेट दे बार पर 4 ही ऑक्सिजन है ठीक है? ऐवाला कॉमन उन्दा दोना वासते ते जिननी व्योदे वैल्यू होए डाउन उननों मल्टिप्लाई कर देता है हाइडरोजन नो मल्टिप्लाई किता है हाइडरोजन 8 होगे एड ऑक्सिजन सादेकोल किन्ने होगे 4 ऑक्सिजन था सादेकोल बैलन्स होगे बट सादेकोल इंक्रीज की होगया होने थे हाइडरोजन हाइडरोजन किन्ने सी पहला दो सी गे दोनो प्रोड़क्ट वेच सी है बैलन्स ही बट हून की हो या हाइड्रोजन सादे कूल एथे आठ हो गिने इस करके इस चीज़नों बैलन्स कर ली आसी एथे लिख दांगे 4 4, 2, 0, 8 जिड़ा इदर 4, 2, 0, 8 हो यासी होन असी दुबारा एक वरी चेक कर लेने हैं के सादे कूल रियक्टेंट वाल आइरन किने ने 3 एफ़ी प्रोड़क्ट वाल एफ़ी 3 मतलब तेननी ने वाटर मॉलक्वल ने इसा प्रोपर दिखांगे इस हाइडरोजन अड ऑक्सेजन वखवख करके अब्जर्व करांगे 4, 2, 0, 8 हाइडरोजन 8 हो गे हाइडरोजन 8 हो गे ऑक्सेजन 4 हो गे इत मींज के इस अधिकोल रियक्शन जीडिया बैलन्स होगी है ठीक है इन्हों हे 10 ट्रायल मेथड केंदे है इधे विच तुसी एही देखना है के पहलना रियक्शन देखके ओधे रियक्टेंट अन्ड प्रोडक्ट ऐस तरह साइट दे लिख लेने है ठीक है फिर उन्हों ब बैलन्स करना एंड बैलन्सिंग चीज जरूर ते अंच रखनी है कि तुसी ओधे जड़े पैर वाली वैल्यू नहीं चेंज कर सकते ठीक है उधे ब्रैकेट्स इंक्लूड कर लोगे ते बाहर वाली जड़ी वैल्यू आ जिनने में देखो असी अडिशन किती है असी ब्रैक में नेक्स्ट आप वाई डूवी नीड टू बैलन्स केमिकल एक्षिन असी बैलन्स कर दे क्यों ठीक है क्योंकि लाओ फंजर्वेशन ऑफ मास्क थे है कि मैटर के नीदर भी क्रेटर नौर डिस्ट्ट्रॉइड नहीं हुंदा थीक है ते नाहीं क्रेट हुंदा है इदा मत करके इस लाओ दा करके लाओ फंजर्वेशन ऑफ मास दा करके इस रियक्शन नो इननो बैलन्स कर दे है